हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो अभी चीन से रिलेटेड आर्टिकल आया है और ये डिफेंस से रिलेटेड आर्टिकल है और यूएस और भारत का भी इसमें बात किया गया है। तो इसमें बहुत सारी बातें की गई हैं। अभी डिफेंस पावर जो देखेंगे चाइना बढ़ाते जा रहा है, तो उसको लेके बात की गई है। अभी जो नया फाइटर जेट है समझिए, ये लॉन्च किया है चाइना ने और चाइना ने ये नौ सेना जो वर्जन है इसके लिए बनाया गया। तो आजकल आप देखेंगे तो मतलब कि जो नेवी होती है उसके लिए अलग फाइटर जेट बनाए जाते हैं, फिर एयरफोर्स के लिए अलग बनाए जाते हैं, मतलब हर एक के लिए अलग अलग मतलब फाइटर जेट बनाए जाते हैं। आप भी देखेंगे तो हमने राफेल जो ख़रीदा है तो राफेल जो आर्मी हमारी यूज कर रही है, चाहे फिर आप देखेंगे कि जो हमारी एयरफोर्स यूज कर रही है तो वो अलग वर्जन है। फिर हमने अभी नौसेना के लिए ऑर्डर दिया है फ्रांस को, तो जो राफेल आप देखेंगे तो वो 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट है। और फिर अभी जो चाइना है तो वो खुद से डेवलप फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट और फिर आप देखेंगे फाइटर जेट वो खुद से डेवलप करके रखा है। तो हम काफ़ी पीछे हैं और हमारी एयरफोर्स काफ़ी पीछे है। तो अभी हम फोर्थ पॉइंट जो फोर पॉइंट फाइव जनरेशन है तो वो ख़रीद रहे हैं, लेकिन चाइना जो है फिफ्थ जनरेशन का बना रहा है। और वो भी देखेंगे तो यूएस का जे थर्टी फाइव विमान है समझिए, उससे प्रतिस्पर्धा करने के लिए, कंपटीशन करने के लिए आप देखेंगे कि ये बनाया है वह है चीन ने और इसको अभी नौसेना में उतार रहा है। इसी को लेकर आर्टिकल आया है। तो ये भारत के लिए भी चिंता की बात है क्योंकि उसकी जो नौसेना है तो काफ़ी मजबूत है और चाइना बहुत ही देखेंगे कि महत्वाकांक्षी अपना प्रोजेक्ट रखा है कि उसको जो अपने सैनिक में मॉडर्नाइजेशन वो शुरू किया था दस साल पंद्रह साल पहले और लगातार अपने बजट बढ़ाते जा रहा है, बजट बढ़ाते जा रहा है, जिसके वजह से वो यूएस को पीछे करना चाहता है। यूएस और सबसे इम्पोर्टेंट चाइना के लिए नौसेना ही हो जाती है, क्योंकि आप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया से भी विवाद, जापान से भी विवाद आप देखेंगे, और सबसे बड़ा तो यूएस उसका मतलब यूएस से विवाद चल रहा है। तो इसके लिए उसकी नौसेना काफ़ी मजबूत होनी चाहिए, जो कि वो बनाते भी जा रहा है। नौसेना को काफ़ी स्ट्रॉन्ग करते जा रहा है और नौसेना के साथ वायुसेना भी मजबूत होनी चाहिए। और इंडिया के लिए आप देखेंगे तो वायुसेना और फिर यहाँ पर आपको आर्मी भी समझिए कि बहुत उसकी कैपेबिलिटी रखनी चाहिए, तो उसको भी वो धीरे धीरे बढ़ाते जा रहा है। और इंडिया ही एक उसका समझिए इधर मेजर जो है ये दुश्मन है, और फिर आपको देखने को मिलेगा कि जो अमेरिका है वो मेजर दुश्मन है। तो इन दोनों के लिए ही सैनिक मॉडर्नाइजेशन किया जा रहा है। तो ये पांचवी पीढ़ी का देखेंगे कि तेज लड़ाकू विमान है और तेज़ी से इसको तैनात भी किया जा रहा है। अमेरिका और भारत जैसे जो विरोधी हैं इसके लिए एक देखेंगे क्रांतिकारी वो बदलाव करते जा रहा है सैनिक में अपने, ये रिपोर्ट में बताया गया है। और स्टील्थ लड़ाकू विमान है और इसका नाम आपको देखने को मिलेगा जे थर्टी वन बी, ये विमान बनाया गई है और विमान वाहक पोत जो फुजियान पर तैनात किए जाने वाले हैं। तो फुजियान जो इसका आप देखेंगे तो एयरक्राफ्ट कैरियर है, जिस पे कि आप समझिए कि फाइटर जेट को रखा जाता है। ये आप देख सकते हैं फोटो, आईएनएस विक्रांत, चाहे ये सब हमारे यहाँ भी आप देखेंगे तो बहुत सारे बनाए, बहुत सारे नहीं अभी दो हैं।
तो ये बनाए गए हैं और एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री ग्रुप ने बनाया है। तो ये कंपनी का नाम है, जैसे हमारे यहाँ पे एच एल कंपनी है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, तो वो बनाती है फाइटर जेट वगैरह आप देखेंगे, वैसे ही यहाँ पे भी कंपनी है जो बनाई है। और ये पीएलए वायुसेना और समुद्री में ताकत को ज़बरदस्त इजाफा की जाए किया है, मतलब इसके आ जाने से वायुसेना में तो एक इसके स्ट्रांगनेस आ ही रही है। फिर आप देखेंगे कि जो नेवी है वो भी स्ट्रांग होते जा रही है, क्योंकि देखेंगे अब दिन पे दिन आप समझिए कि यूएस से विवाद बढ़ते जा रहा है और यूएस दिन पे दिन आप देखेंगे तो उसका पावर कम होते जा रहा है। वैसे तो रक्षा बजट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है दोनों में, देखेंगे तीन गुने का डिफरेंस है, लगभग 800 बिलियन का रक्षा बजट है। और लगभग मान के चलिए कि जो चीन है इसका भी रक्षा बजट ढाई सौ बिलियन के आसपास, फिर भारत का आप देखेंगे अस्सी बिलियन, तो तीनों में डिफरेंस आप देखेंगे तो चाइना हमारे से तीन गुना ज़्यादा है और तीन गुना यूएस ज़्यादा है चाइना से। तो ये आप डिफरेंस देख सकते हैं, जो कि चाइना बहुत तेज़ में आप देखेंगे तो डिफेंस बजट बढ़ाते जा रहा है, लेकिन हमारा डिफेंस बजट उतनी तेज़ी में नहीं बढ़ रहा है जितने तेज़ी में हमें बढ़ाना चाहिए था। और ये फाइटर जेट जो है समझिए, ये फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट है। तो फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट आप देखेंगे कुछ ही देशों के पास है। तो चाइना आपको देखेंगे चाइना रख रहा है और वो खुद से ही बना रहा है। यूएस तो रखेगा ही, आपको पता है कि यूएस मतलब टेक्नोलॉजी में सबसे आगे रहता है। फिर यहाँ पे रूस जो है वो भी टेक्नोलॉजी में आगे रहता है। तो अभी हमारे पास फिफ्थ जनरेशन का एक भी फाइटर जेट नहीं है। राफेल अभी जो आया है मॉडर्न है, मतलब मॉडर्न है, फिफ्थ जनरेशन से कम्पीट कर सकता है आराम से, बहुत मतलब कि मॉडर्नाइज उसको किया गया है और काफ़ी एडवांस है, तो वो कंपटीशन कर सकता है फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट से। लेकिन आपको देखने को मिलेगा फोर पॉइंट फिफ्थ जनरेशन ही है ये, फिफ्थ जनरेशन वाला जो है फोर पॉइंट फाइव जनरेशन राफेल है और फिफ्थ जनरेशन वाला आपको देखने को मिलेगा। तो ये आपके पास रूस के पास होगा, ब्रिटेन के पास है, फिर यूएस के पास है, तो इन लोगों के पास ही है, चाइना के पास है। तो ये कुछ मेजर कंट्री हैं जो कि डिफेंस में सबसे आगे रहते हैं, इन लोगों के पास है। जर्मनी के पास आपको मिलेगा। और चाइना के पास समझिए कि जे ट्वेंटी जो वन फिफ्टी है, जे फिफ्टीन, तो ये भी अब देखेंगे तो विमान फिफ्थ जनरेशन का ही है, जो कि बहुत सारा वो पहले से ही भर के रखा है अपने वायुसेना में। और ये अमरीकी आप देखेंगे तो एफ थर्टी फाइव जो विमान है जो मैंने आपको बताया, इसी के लिए ये बनाया गया है, इसी के कंपटीशन में। तो ये एफ थर्टी फाइव अब विमान का नाम भी सुने होंगे, काफ़ी मतलब सबसे एडवांस अभी विमान है, वर्ल्ड में सबसे जो एडवांस विमान होता है फाइटर जेट वो है। और जे ट्वेंटी भी है, जे ट्वेंटी आप देखेंगे तो ये पाकिस्तान को भी दे रखा है। तो जे ट्वेंटी विमान है ये फिफ्थ जनरेशन का है और बहुत चाइना ने अपने समझिए कि एयरफोर्स में बहुत ज़्यादा भर के रखा है, एक सौ पंचानवे देखेंगे कि भर के रखा है जे ट्वेंटी, जो जे ट्वेंटी विमान है ये भर के रखा है। और हमारे पास राफेल छत्तीस अभी आया था और छब्बीस या फिर छब्बीस के आसपास अभी और ऑर्डर हुए हैं, जो कि अभी हमें और चाहिए, इसकी और ज़रूरत है हमें। तो छब्बीस जो अभी वाले ऑर्डर हुए हैं तो ये नौसेना के लिए हुए हैं।
और चीन की हवाई शक्ति में ज़बरदस्त इजाफा हो रहा है, ज़बरदस्त इजाफा हो रहा है। और दोनों में देखेंगे तो यूएस और इनमें होर मचा हुआ है। अब इनके वजह से हमें भी अपना रक्षा बजट बढ़ाना पड़ रहा है, जो कि वर्ल्ड के लिए सही नहीं है। जितना आर्म्स बनते जाएगा, जितना हथियार समझिए किसी सेना के पास है, तो युद्ध जब भी होती है तो उतना ही देखेंगे कि विध्वंस होगा। मतलब कि समझिए कि पूरी तरह से जो देश रहता है वो बर्बाद हो जाता है। जितना हथियार का यूज होगा उतने देश समझिए कि पीछे जाते हैं और उतने लोग मरेंगे। और वैसे ऐसे हथियार आजकल बन रहे हैं जो कि हथियार लोगों को कम करना चाहिए। अब परमाणु शक्ति ही देखेंगे, इतना परमाणु बम बन गया है कि पूरी पृथ्वी को आराम से ये लोग नष्ट कर सकते हैं और कभी हो भी सकता है। अभी रूस और यूक्रेन में इतना युद्ध चला तो कितनी बार देखेंगे रूस ने यहाँ पे धमकी दी थी कि हम परमाणु हमला कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो ये सब क्या होगा अगर होता भी है परमाणु हमला, तो जापान में आप देखेंगे हुआ था, तो आज भी वहाँ के लोग अभी सही से पैदा नहीं हो पाते हैं। वो फिजिकली मतलब फिजिकली उनको प्रॉब्लम कुछ ना कुछ करनी है, कर, फेस करते ही हैं। वैसे ही सेम हो जाएगी और होना ही है। जब भी कोई देश हारेगा तो अगर उसके पास परमाणु बम है तो वो अटैक कर ही सकता है। तो इसको देखेंगे जे इलेवन और सुखोई, ये सब जो इसके पुराने जैसे हमारे पास भी आप देखेंगे मिग ट्वेंटी नाइन था, और इन सब विमानों को हम धीरे धीरे रिप्लेस कर रहे हैं। वैसे ही चाइना भी है तो पुराने विमान जो चौथी पीढ़ी के लड़ाकू विमान है उसको क्या कर रहा है कि अब रिप्लेस करने का काम कर रहा है। फिफ्थ जनरेशन का जो फाइटर जेट है उसको भरते जा रहा है, जो कि हमें भी अभी आप देखेंगे हमारे यहाँ पे कितने मतलब कि समझिए टेस्टिंग में ही कितने जो हैं ये एयरक्राफ्ट फाइटर जेट वो पूरी तरह से गिर जाते हैं, गिर जाते हैं, आग लग जाती है उसमें, बर्बाद हो जाते हैं। वैसे ही मतलब ये है तो चाइना अपना हटाते जा रहा है धीरे धीरे, हमें भी हटाने की ज़रूरत है और ये हम करते भी जा रहे हैं। अब जो हमारी है तो मेक इन इंडिया के तहत बन भी रहा है, समझिए कि इंडिजिनस हम बना रहे हैं, अपना बना रहे हैं और उसी से रिप्लेस, रिप्लेस हम करेंगे धीरे धीरे। सुखोई आप देख सकते हैं, तो तेजस, ये सब बहुत ज़्यादा फाइटर जेट जो हम भी बना रहे हैं, धीरे धीरे रिप्लेस करेंगे। तो अभी हमारे, इसीलिए मैं आपको डिफेंस में बताता हूँ, डिफेंस में बहुत ज़्यादा संभावना है और डिफेंस कंपनियाँ आप स्टॉक में भी देखेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे रही हैं। इसीलिए क्योंकि अब पूरी तरह से हम भी मॉडर्नाइजेशन के तरफ बढ़ रहे हैं। एक तो पहले हमारे यहाँ पे ही इतना डिमांड है कि उसको हम पूरा नहीं कर पा रहे हैं, फिर डिमांड धीरे धीरे अपना पूरा करेंगे, उसके बाद हमें एक्सपोर्ट भी करना है, तो एक्सपोर्ट करने के लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो डिफेंस कंपनियाँ अच्छा काम करेंगी आने वाले दिनों में। ये पूरा टॉपिक था जो मैंने आपको बताया। ओके गाइस, थैंक यू, और अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक।